पूल खुलने के बाद 27 सितंबर से 21 अक्तूबर तक 126 विद्यार्थी पोश्टिव आ चुके हैं जब की मोत का पहला मामला है विभागी अधिकार्यों ने बताये कि जिस छात्रा की मोत हुई है वह 12 अक्तूबर से स्कूल नहीं आय थी विभाग ने एहतियातन स्कूल में छात्रों और शिक्षिकों के अलावा आसपास के क्षित्र में 169 लोगों की करोना की जांच की है कूल को 48 घंटों के लिए बंद कर दिया गया है CMO कांगडा डॉक्टर गुरदर्शन गुपता ने वताये कि एहतियातन तोर पर विद्यार्थियों शिक्षिकों वह गाओं के लोगों की करोना जांच के लिए 169 सैंपल ले लिए गए हैं जिनकी रिपोर्ट शुकरवार को आएगी उधर सैनिक स्कूल सुजानपुर में दो विद्यार्थि भी संकरमित हुए हैं इसके लावा गुरुवार को तीन और लोगों की मोत हो गई वहीं 24 घंटे के दोरान परदेश में 202 ने करोना पोजिटिव मरीज आये हैं कांगडा जिला में दो भुजूर्ग और शिमला में एक भुजूर्ग की मोत हुई है शिक्षबिभाग से मिली आंकडों के अनुसार गुरुवार को उन्ना में 19, कांगडा में 9, मंडी में 3 और हमीरपुर में कुल 5 विद्यार्थि संकरमित हुए हैं उधर प्रदेश में करोना मृत्कों का आंकडा 3,715 पहुँच गया है प्रदेश में अब तक करोना के 2,22,138 मामले आ चुके हैं इन में से 2,16,954 ठीक हो चुके हैं करोना सक्रिय मामले 1,452 हो गए हैं इन में से बलासपुर जिले में 90, 12, 12, हमीरपुर 303, कांगडा 523, किनोर 9, कुलू 39, लाहल स्पीती शुन्य, मंडी 183, शिमला 88, सिर्मोर शुन्य, सोलन 49 और उन्ना में 176 सक्रिय मामले हैं बीते 24 घंटों के दोरान 140 मरीज ठीक हो गए हैं और कुरोना की जांच के लिए 7,105 लोगों के सैंपल लिए गए हैं वहीं सिर्मोर जिले के बाद अब लाहल स्पीती भी कुरोना मुक्त हो गया है जिले में सक्रिय केस शुन्य हो गए हैं